वेल्कम अगें टू फाइन आर्ट स्टड़ी आज के इस फेडियो में हम फाइन आर्ट के प्रीवेस एर कुछ गुश्चन देखेंगे और यह सबी जो कुश्चन है यह एच्टेट में आए हुए हैं तो स्टार्ट करते हैं और यह जितने भी क्वश्चन हैं इनके पीछे हम इनकी पूरा concept देखेंगे, पूरी theory देखेंगे, ठीक है, ताकि आपको जो है, एक ही question के साथ, वो topic आपको mostly clear हो जाए, तो start करते हैं, first question है हमारा, कि नुजूम उलूम नामक चित्रित ग्रंथ, जो कि खगोल विध्या पर आधारिता, किस की काल में लिखा और चित्रित हुआ आप देखेंगे, सबसे पहले तो यहीं से आपको question गुमा कर एक बार कई बार ये भी दे दिये जाता है, कि जो नुजूम उलूलूम है, वो ग्रंथ किस पर आधारित है, किस विध्या पर आधारित है, या उसके किस subject पर वो base है, तो आपका खगोल विध्या पर ये आधार आधारित है, इसका जो right answer है, वो हो जाएगा, अली आदिल शाह, फर्स्ट, अब इसके काल में लिखा गया, तो कई बार इसका पूछ लिया जाता है, कोन से वंश में थे, तो ये जो दक्षिन साशक थे, उनके काल में हुआ था, तो थोड़ा से इसके बारे में देख लेते है, तो ये लगबाग जो है, वो 1570 इसी पूर में भारत की अली आदिल शाहा प्रत्थम के साशनकाल के दोरान बीजापूर में हुई थी, इस बार आप से जगे पूछ ले जाए, दक्षिन के ये साशक थे, या फिर डारेक्ट बीजापूर भी दे दिया जाता है, क्योंकि संकेतों, सूफी, ताबी, जादूी, मत्र, देवी, देवताओं, जोतिश, तालिकाओं, कुंडली, जानवरों और हतियारों के लगबग 400 चित्री यहां पर शामिल है, तो ये इनके बारे में जो में में बाते थी, वो है, चलते हैं, नेक्स्ट कॉश्चन देखते हैं, तो महिला कलाकार कौन है, तो यहां पर आपको चार नाम दिये गए हैं, पिलू पोचकान वाला, जोती भट, शांती दवे और जोती स्वरूप, इन में से जो है, वो पिलू पोचकान वाला नेट में भी पूछा हुआ सवाल है, और जोती भट जो एक ग्राफिक आर्टिस ना, बारे में तो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, तो यह सबसे में हैं, यहां पर इसके बारे में तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए, बाकि हम एक बार चारो ही देख लेते हैं, ठीक है, तो इसका जो राइड आंसर है, वो हो जाएगा, पिलू पोचकान वाला, इनक मूर्ति कला के लिए जाना जाता था, अच्छा, इनके शैली आपसे पूछ ली जाए, तो अदुनिक्तवाद और अतिशुक्षमवाद, इनके कुछ चित्र देख लेते हैं, तो यह एक है, फ्लाइट करके इनका चित्र है, उसके साथ यह इनके कुछ फेमस जो चित्र है, इनके काफी चित्र थे, जो कि बहुत फेमस थे, तो यह इनके में चित्र है, उसके बाद नेक्स देखते हैं, जोती भट के बारे में, जोती भट के बारे में आपको सबसे में जो बात याद रखनी है, वो है, सबसे पहले तो इनका नाम, इनका नाम आपको पूरा याद र मूं के कलाकार थे इन्हें 2019 में पदमश्री मिला था और ललित कला कादमी के फैलोर ये मिला था इन्हें 2022 में तो ये मेन मेन बात है इनके बारे में जानने की उसके बाद इनके कुछ famous चित्र है जैसे की isolated तिक है और ये तो सबसे जादा है आपका देवी जो है देवी का जो चित्र है ये तो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला question है और ये आप सभी को पता भी होगा उसके बाद ठीक है ये सभी जो है वो जोती भट के चित्र है उसके बाद है शान्ती दवे तो शान्ती दवे का जो जन्म है वो 1935 सितंबर 1931 को हुआ था ये चित्रकार और मूर्तिकार थे कई लोग बीसवी सदी के प्रमुख भारतिय कलाकारों में से एक ने मानते हैं वहललितकला एकादमी और सहित्य कला के पूर्व सदश्य देखे ये जितने भी नाम है जोती भट हो गया शान्ती दवे हो गया जोती सुवरूप हो गया ये सभी नाम से फिमेल लगते हैं लेकिन ये सभी जो है वो मेल आर्टिस्ट है अच फेमस थे और ये भी जो है वो बड़ोदा सम्हूं के चित्रकार थे तो शांती देव के ये जो कुछ फेमस चित्र हैं ठीक है तो इनकी जो शैली किसी भी चित्रकार गिये अगर आप एक दो चित्र देखोगे तो आपको उनकी शैली का पता लग जाएगा और बाद में आप में हुआ था नाइटिन थर्टी नाइन में ये चित्रकार थे कवी थे नाटकार और मियूरल आर्टिस्ट थे ठीक है उसे और रसाइनसासर और होमेपैतिक के भी ये ग्याता थे उनके बाद इनका जो इन्होंने जो है अमूर्थ और अभी वेंजनावादी प्रणाली पर चित्रांकन किया था कई बार ये क्वेशन पूछा जाता है कि किस से प्रभावी थे तो वांगोग पिकासो और पॉल कली से ये प्रभावी थे वाटर कलर और ओयल और एक्रेलिक कलोर में इन्होंने काम किया था और जो इनकी श्रंखला है वो आपको याद रखनी है एक तो लोग देख लीजिए अक्रेलिक में इन्होंने ये बनाई थी और इसी के लिए ने 1984 में ललित कलायक आदमी का पुरुषकार मिला था इसके साथ ही एक इनर जंगल श्रंखला ये भी इनकी बहुत फेमस है तो बस यही इनके बारे में आपको याद रखना है चलते हैं नेक् इसके बाद देखते हैं ए रामचंदरन के बारे में तो सबसे पहले आपको इनका पूरा नाम याद रखना है अच्यूतन रामचंदरन नायर इनका जम 1935 को हुआ था केरल में चितरकारी के लिए फेमस है और 2005 में ने पदम भूशन से तमानित किया गया था इनकी श्रंखल ठीक है तो ये यातिश रंखला के ही इनके कुछ चितर हैं उनके बाद है मन्जीत बावा तो इनका जो जन्म है 1941 में हुआ था और इनका जो उपनाम है वो इने बावा के नाम से जाना जाता था और पंजाब में इनका जन्म हुआ था 2008 में इनकी मृत्ति हुई थी और रास्टिय कारिदा सम्मान रास्टिय परुसकार ललित कला एकादमी नई दिल्ली की तरफ से इनने सम्मानित किया गया था और मंजीत बावा पहले चितरकार थे जिन्होंने पस्चमी कला में प्रभावी ग्रे और ब्राउन से हटकर लाल और बैंग्नी जैसे रंगों को चुना था मंजीत बावा के जो चितर है वो अगर आप एक चितर देखोगे न तो इस त्राइब के जो रंग है वो इन्होंने अपनी चितरों में यूज किया है और सभी चितर बहुत जादा सिमलर है ये सभी जो है वो इनके बनाएवे चितर है देखे इनके जो कलर हैं बिल्कुल सिंगल कलर ये यूज करते थे जैसे बैग्राउंड में यह देखिए और एकदम जो तेज चटक रंगों का इन्होंने यूज किया है उसके बाद बात करते हैं गनेश पाइन के बारे में एक सेकिंड गनेश पाइन का जो जन्म है वो 1937 में हुआ था कोलकाता में और मृत्य इनकी 2013 में हुई थी पस्चिम बंगाल में ही इन्होंने जो शिक्षा है वो गर्मेंट कोलेज ओफ आर्ट एंड क्राफ्स से की थी और जो चितर कला के लिए इन्हें जाना जाता था आंदोलन की बात करें या इनके भारती आदोनिक कला से जुड़े हुए थे और ये इनके द्वारा बनाया हुआ चितर है ठीक है ये दोनों ही उसके बाद बात करते हैं कि लक्ष्मा गोड इनका पूरा नाम आपको सबसे पहले याद रखना है कलाल लक्ष्मा गोड और और 1940 में इनका जन्म हुआ था निजामपूर हैदराबाद में और चितरकारें के लिए जाने जाते हैं और इन EH भी जो है वो पदमश्री से सम्मानित किया गया था ये जो है वो चितरकार प्रिंट मेकर और ड्राफ्ट में थे लेकिन प्रिंट मेकर के रूप में ये सबसे ज्यादा फेमस है तो यह देखिए इस टाइप के यह चित्रों के लिए जाने जाते थे नेक्स कॉस्चन है कौन सा रंग एक वर्णियर रंग के अंतरगत नहीं आएगा ठीक है तो इनमें से बताना है कि कौन सा रंग उसकी श्रेणी में नहीं आएगा तो इनकी थोड़ी से डिटेल देख लेते हैं तो यहाँ पर देखिए यह जो टोपिक है इससे आपका जो कलर का टोपिक है वो 80-90 परसंट आपका कवर हो जाएगा आप इससे ध्यान से देख लीजेगा तो जो है कलर सबसे पहले तो प्रैमरी कलर तीन होते हैं लाल पीला और नीला ठीक है उसके बाद आजाता है सेकेंडरी कलर secondary color जब दो colors को मिलकर बनाया जाता है तो वो secondary color होता है जैसे नारंगी बैंगनी ये जो है ये secondary color है नारंगी बैंगनी और हरा तो लाल प्लस पीला नारंगी तो ये आप लोग देख लीजेगा वाँसे आपको सबसे में तो आप ये वाले याद रखिएगा ठीक है ये याद रखने वाले हैं उसके बाद जो प्रात्मिक और दृत्यक रंगों के दो रंगों के मिश्रन से बनने वाला जो color होता है वो तृत्यक रंग कहलाता है जैसे पीला प्लस नारंगी को मिलाएंगे तो citron ठीक है नारंगी और लाल वर्मिलन इस टाइप से ये जो है पूरा चार्ट है आप चाहे तो लिख लीजिएगा इनको उसके बाद next है अगें जो पूछा जाता है वो पूछा जाता है इनके गुण की कौन सा प्रभाव होता है क्या गुण होता है क्या उनके जो रंगत है वो कैसी होती है तो इस टाइप की question जो है वो पूछे जाते हैं तो वन की रंगत प्रवन की जो प्रकरती होती है उसे ही रंगत कहते हैं जैसे कि लाल पन हो गया पीला पन हो गया नीला पन हो गया वन का मान मान मतलब उनकी गहरा हलका इस टाइप से तो गहरा नीला, हलका नीला, वर्ण की सगंता, तो ये जो है वर्ण की सुद्धता का परिचायक होते हैं, हरा रंग, ये तो जो है ऐसे ही पूछे जाते हैं कि हरा रंग किसका प्रतीक है, इनका गुन क्या है, ये कैसा प्रभाव डालता है, तो इस टाइप से question बनते हैं, हरा रंग जो है वो शोक, उतेजक और आकरशक है, ये है सक्रिय आकरमकता का प्रतीक है, वीरता, पराकरम, साहस, श्रंगारिक, तिव्र और कामुक भावना को भी दर्शाता है, उसके बाद पीला रंग जो है वो दिव्वेता तथा येश का प्रतीक है, सफेद रंग जो है वो प्रतीक है तो इससे आपके mostly जो color की question है वो आपके clear हो जाएंगे उसके बाद next question है कि किस मंदिर में सूर्य भगवान की तीन प्रतिमाएं हैं तो इसका जो answer है वो हो जाएगा को नार्क ठीक है option number 4 तो इसकी भी थोड़ी detail देख लेते हैं कोनार्क सूर्य मंदिर कोनार्क सूर्य मंदिर भारत के ओडिसा में है ये तो आप सबको पता होगा बोडिसा के पुरी जिले में समुद्धर पर स्थित है अच्छा सबसे जो question पूछा जाता है वो इस टाइफ से है कि उत्तर पूरु में कोनार्क में एक तेरवी स्ताब्दी इस वी का जो सूर्य मंदिर है DSSSB में ये question पूछा गया था कि एक question तो था कि किस तरफ है ठीक है कहां पर स्थित है तो ये जो है ये उत्तर पूरु में स्थित है एक question ये आया हुआ था कि जो कोनार्क है उसका क्या अर्थ होता है तो ठीक है कोनार्क का अर्थ होता है सूर् गवंस के राजा नर्सिंग देव प्रथम को जाता है सूर्य मंदिर को इस तरह से बनाए गया है कि सूरज की पहले किरने सीधा पूजा करने की जगे और भगवान की मूर्ती पर पड़े 1984 में युनेसको ने इसे विस्व विरासत स्थल के रूप में माननेता दी थी इसे जो है वो ब्लैक पेगोडा की नाम से जाना जाता है अगें मोस्ट इंप्रोटन पॉइंट है इस मंदिर की विशेस्ता यह है कि यहां किसी भी घड़ी के बिना भी समय को इंगित किया जा सकत है कलिंग में वास्तु शैली में यह बनाया गया है रत के आकार में यह बना हुआ है इसमें 12 जोड़ी पहिये है यह भी कोस्टन डिटिबल एसमी में पूछा हुआ है ठीक है और यह जो बारा पहिये हैं यह 12 महीनों का प्रतिक है अगर आप से पहिये पूछा जाए तो 24 है और जोड़ी पूछा जाए तो 12 है ठीक है उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट ऑप्शन था वो था हमारा एलोरा एलोरा का जो मूल नाम है वो है वेरूल और यह और अंगबाद महाराश्टर में है इसका निर्मान राश्ट कूट वंस की शाशक कृष्ण परतम ने करवाय था एलोरा यूनेसको द्वारा 1983 में इसे वर्ल्ड हेरिटेश साइट में शामिल किया गया था यहां पर जो है वो 34 गुफाएं हैं और इसमें हिंदू बोद और जैन मंदिर बने हुए हैं उसके बाद यह जो है यह पांचवी से दसी साप्थी में बने यहां पर 12 तो बोद गुफाएं हैं वो बोद सत्रा से सत्रा हिंदू गुफाएं हैं यानि 13 से 29 तक की जो गुफाएं हैं वो हिंदू गुफाएं हैं और 30 से 34 की जो पांच गुफाएं हैं वो आपकी जैन गुफाएं हैं एलोरा की गुफा में 10 चैत्ते ग्रह हैं चैत्ते आपको पता होगा ज जो कि सिल्व देवता विश्व कर्मा को समर्पीत है इसके निर्बान कारिय में एलोरा का केलास गुहा मंदिर सबसे उतकरस्ट है केलाश मंदिर जो है वो एलोरा का सबसे जादा फेमस है और इसी के बारे में भी बहुत जादा क्वेश्चन बनते हैं उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा option था वो था elephant की गुफाएं तो उनके बारे में देख लेते हैं elephant की गुफाएं जो है वो महराष्ट में है और इसे धारापूरी यह धारापूरी ठीक है यह फिर गुफाओं का सहर भी से कहा जाता है भगवान शिव को यह समर्पित है और इसे unit को द्वारा 1987 में शा साल्ट की उचे चट्टानों में दिवारों की दिवारों को काट कर इसका निर्मान किया गया है उसके बाद last है हमारा महाबली पुरम इसे मामल पुरम के नाम से भी जानते हैं और यह तमिल नाडू में है मंदिरों का शहर राज्जी की राजदानी चेननई से यह बंगाल क और पत्थरों को काट कर यह बनाए गया है एक आशम पत्थर का सबसे बहतरीन जो उधारन है वो महाबली पुरम है एक आशम मैं आपको फिर से बता देती हूँ जो एक ही पत्थर को काट कर बनाए जाते हैं वो एक आशम होते हैं और यह सबसे बहतरीन उसका उधारन है इन जिन में से पांच का नाम महाभारत के पांडूों और एक दरोपती के नाम पर रखा गया था ये हैं धर्मराज, भीमरत, अर्जुनरत, दरोपदीरत और नुकुल सहदेवरत ठीक है तो ये इनके बारे में कुछ महत्वपून बाते थी तो ये हमारे 6 कोस्चन कम्लीट होते है वीडियो काफी लंबा हो जाएगा तो आप मुझे बताईएगा कि क्या इस तरह से करवाना आपको ठीक लग रहा है अगर आपके कमेंट आएंगे कि हाँ अच्छा है तो हम इसी तरह से क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और फिर एच्टेट के कुछ और क्वेश्चन पेप